उस टाइम पे गुलबग सुसाइटी में बगला नमबर 18 में था और बगल में जाफरी साब का मकान था और उनकी मिस्री जख्या जाफरी अमारे साथ थी और वहाँ पर दंगाई उने उन सित्तर लोगों को जला कर मार गिया गया था और 2002 से 2008 तक अमने सुप्रीम कोट में लड 2017 के अंडर जाक्या जाफरी की आई कोट कारीश कर दी फिर जाक्या जाफरी शत्तरा के पार गई आज साथ दिन पहले से रिंग चालुे और सित ने जो तपास जो नहीं करिये जो फोन कॉल हुए उस ताइम पकर आरोपियों ने फोन कोल किये बड़े अधिकारियों ने फोन जाफरी साब ने फॉन कॉल किये जिस तरह से और ऐसा लगता था कि नोकर साह और पुलीस और सब मिली भगत की तपास चल रही थी तो वहीं सारे मुझ्दे वहां पर अभी उठाए गए हमारे अड़ोकेट कपिल सिब्बल ने जक्क्या जाफरी के अड़ोगों ने यह सब्सक्राइं पुरा मुसलिमों को खतम करना है, प्री प्लान के तहरे था, सुबा में पुलिस आती है गूलवर्ग पर, आकर करके चली जाती है, सयूप कमिस्टनर आते हैज़ो मुसलिमों शinned करके साम तक does 30- 55 बच तक कोई पूलिस आती नहीं, रिमान्ड ये की गई है कि जिस तरह से जैसे के ambulance की तपास निकी गई, phone call की तपास निकी गई, जैसे RBC कुमार साब बोल रहे थे, उनका statement का निक आई भी इंटेलिजन के थे, संज्यू बट का था, राहूल सर्मा साब का था, नरोडा पाटिया का था, नरोडा घाम का था, याने सारी चीजे जो आरोपी भी phone कर रहे थे, अधिकारी भी phone कर रहे थे, यहां तक के हमको ऐसा सुनने में आया था, कि अस्वक बट थे जो पुलिस हेटकाटर में बैठे हो रहा है, दूसरे जगा जाओ, उदर जाओ, उनको फिर्या, उनकी भी तपास नहीं हो, उनका भी कोई statement, शिटने रेकोर्ड पर नहीं लाए, और जिस तरह से किलिन चीट दी, तो हमारा मानना है कि नरेंद्र मोधी गुनेगार है, 2002 के दंगे का पारोपी है, उनको सजा हो पारोणी चीए, सारे गुनेगार थे, इन्नों ने पूरी-पूरी इनके जिम्मेदारी का गेर उप्योग उठाया, अब ये चाते हम सुप्रीम कोर्ड से, जिस तरह से अभी सुनवाई चल रही है, तो सुप्रीम कोर्ड से हमें एक नहाई के आसा जगी है, फिर से, कि जिस तरह से होना चाहिए था, जो इनसाफ मिलना चाहिए था, वो इनसाफ अगर जिस तरह से तपास करेगी, तो हमको लगता है कि शायद इनसाफ मिल सकता है